चुनाव आयोग ने देश में उम्मेदवारों के दो सीटों से चुनाव लड़ने के प्रावधान को खत्म करने की सिफारश की है चुनाव आयोग ने केंद्रिय कानून मंत्राले को भेजे गए चुनाव सुधार के प्रस्तावों में ये सिफारश की है चुनाव आयोग ने इसके साथ ही और कई सुधारों की सिफारश की है चुनाव आयोग ने कहा है कि अगर सरकार इस प्रावधान को बनाए ही रखना चाहती है तो उप्चुनाव का खर्च उठाने की जिम्मेदारी सीट छोड़ने वाले उमीदवार पर डाली जाए विधान सभा और विधान परिसित की उप्चुनाव के मामले में राशी पांच लाग और लोगसभा उप्चुनाव में राशी दस लाग होनी चाहिए सरकार इसे समय समय पर बढ़ा सकती है प्रत्याशी का सीट छोड़ना वोटरों से अन्याई के समान है इससे पहले चुनावायोग ने 2004 में भी इसकी सिफारिश भेजी थी लेकिन इस पर आगे कोई कारवाई नहीं हुई 1996 में संसित में पारत हुए संशोधनों के अनुसार ये नियम बना दिया गया कि कोई भी उमीदवार एक साथ ज्यादा से ज्यादा दो सीटों से चुनाव लड़ पाएगा इससे पहले उमीदवार कितनी भी सीट से चुनाव लड़ सकता था चुनाव आयोग ने ये भी सिफारिश की है कि अगर किसी उमीदवार पर सरकारी एजंसी का बकाया है तो वो चुनाव नहीं लड़ सकेगा ऐसे में चुनाव आयोग का ये कलम अगर लागू हो जाता है तो भारती लोकतंत्र में ये मील का पत्थर साबित हो सकता है तो है तो है वे सकता है